नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पी एन यादव, संस्थापक PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE Lalitpur. आज आप लोगों के सामने लाइफ में कैसे कामयाब हुआ जाए, लाइफ में कामयाब होने के लिए, लाइफ में सफल होने के लिए गोल सेटिंग कैसे करें। दुनिया के तमाम सफलतम लोगों ने, चाहे वह बड़े-बड़े उद्योगपति हों, ब्यूरोक्रेट्स हों, पॉलिटिशियंस हों, साइंटिस्ट हों, समाजसेवी हों, सभी लोगों ने एक बात अभी तक निर्विवाद रूप से कहा है कि लाइफ में गोल सेटिंग, लक्ष्य का निर्धारण अति आवश्यक है। अब गोल का निर्धारण कैसे किया जाए? स्टूडेंट्स हैं, टीचर्स हैं, दुनिया में, समाज में तमाम ऐसे लोग हैं जो गोल सेटिंग करना ही नहीं जानते हैं। गोल सेटिंग किया कैसे जाए? सभी लोग चूँकि यही बताते हैं गोल सेटिंग करना जरूरी है, तो साथियों मैं बताना चाहता हूँ कि गोल सेटिंग दो प्रकार के होते हैं, short term goal and long term goal. तो आप अपने लाइफ को कई भागों में बांट करके, जैसे अगले पाँच वर्षों के लिए आपका क्या गोल होगा, अगले दस वर्षों के लिए आपका क्या गोल होगा, अगले दस वर्षों के लिए, पचास वर्षों के लिए, सौ वर्षों का, पाँच सौ वर्षों का क्या आपका गोल है लाइफ का, आप क्या बनना चाहते हैं, ये अपने गोल को आप step by step, year by year पहले से सेट कर लीजिए और उसको लिस्ट में नोट कर लीजिए। लिस्ट में नोट करने के बाद आप उस गोल के बारे में विचार करिए, आइडिया करिए, चिंतन करिए, मनन करिए, क्योंकि हमेशा जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। आपने मान लिया तो आपकी हार होगी, आपने ठान लिया तो आपकी जीत होगी। कहा जाता है कि आपके विचार ही आपके जीवन का निर्माण करते हैं। अगर आपने अपने गोल के प्रति समर्पित होकर के अच्छे विचारों से, अच्छे आइडियाज से उसको फॉलो करने का प्रयास करते हैं तो आप एक दिन अपने गोल को अवश्य प्राप्त करते हैं। यदि आपका गोल सेटिंग एक बार हो गया और आप उस पर निरंतर काम करते चले जा रहे हैं तो आप अपने लक्ष्य को अवश्य प्राप्त करेंगे। सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि गोल सेटिंग करने के उपरांत हम ऐसे लोगों का साथ बिल्कुल छोड़ दें। हमें दो चीज़ करनी पड़ेगी, ऐसे लोगों का साथ छोड़ना पड़ेगा जिनके विचार, आचरण, व्यवहार, सोच, गोल आपके गोल से, आपके लक्ष्य से मेल नहीं खाते हैं, और ऐसे लोगों का आपको साथ पकड़ना पड़ेगा, ऐसे लोगों के साथ आपको चलना पड़ेगा, ऐसे लोगों के साथ आपको ट्रेवल करना पड़ेगा, ऐसे लोगों से मिलना जुलना पड़ेगा जिनके विचार, जिनके आचरण, जिनका गोल, जिनका लक्ष्य आपके गोल से मिलता जुलता है, तभी आप अवश्य कामयाब हो पाएँगे। क्योंकि इस बात को श्री कृष्ण ने आज से हज़ारों वर्ष पहले गीता में कहा था कि यदि कोई व्यक्ति अपनी इच्छित वस्तु को, इच्छित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निरंतर चिंतन करे, निरंतर विचार करे, निरंतर मनन करे तो उस लक्ष्य को प्राप्त करने में कोई संदेह नहीं है। इसलिए आप लोग अपने गोल्स का निर्धारण करिए, शॉर्ट टर्म गोल्स और long term goals. Short term goal क्या है और लॉन्ग टर्म गोल क्या है? शॉर्ट टर्म गोल्स में आता जैसे स्टूडेंट्स हैं, उनका स्टूडेंट्स का एकेडमिक कैरियर होता है, एकेडमिक पाठ्यक्रम होता है। अभी आपको ग्रेजुएशन करना है, पोस्ट ग्रेजुएशन करना है, रिसर्च करना है या एजुकेशन की कोई डिग्री लेनी है। उसको लेने के बाद आपका गोल्स क्या होगा? आपका गोल होगा कोई ब्यूरोक्रेट्स बनना है, टीचर्स बनना है, बैंकिंग, रेलवे, ईटीसी, किसी भी फ़ील्ड में आपको गवर्नमेंट जॉब करनी है या नॉन गवर्नमेंट जॉब करनी है, ये आपका गोल होगा। उसके बाद लॉन्ग टर्म जो गोल होगा, आप अपनी योग्यता से, अपने पद से, अपने प्रतिष्ठा से किस तरीके से इस देश की, इस समाज की बेहतर से बेहतर सेवा कर सकते हैं, कैसे आपका योगदान इस देश के लिए, इस समाज के लिए ज़्यादा बेस्ट हो सकता है, यह आपका लॉन्ग टर्म गोल होगा। साथियों, एक बार गोल सेटिंग करना अति आवश्यक है। दुनिया के तमाम सफलतम और महानतम लोगों ने गोल सेटिंग करके ही अपने लाइफ को कामयाब बनाया है, ये उनका कहना है। श्री कृष्ण ने भी यही कहा है। दुनिया के तमाम ऐसे सफलतम व्यक्ति हैं, उन्होंने भी इस बात को कहा है कि गोल सेटिंग करना मत अति आवश्यक है। और गोल सेटिंग करने के लिए आपको अपनी रुचि, अपने सामर्थ्य, अपनी क्षमता के अनुरूप आप अपना गोल सेट करें और गोल सेट करने के पश्चात आप उस पर निरंतर काम करें। जब तक आप अपने गोल को न प्राप्त कर लें, अपने लक्ष्य को न प्राप्त कर लें, तब तक उस पर निरंतर काम करते रहें। सोते, जागते, उठते, बैठते, आते जाते, कहीं भी आप अपने गोल की, अपने लक्ष्य की ही चर्चा करिए और अपनी पूरी एनर्जी को, पूरी क्षमता को पूरे मनोयोग से ध्यान लगा करके आप अर्जुन की तरह जैसे चिड़िया की आँख केवल दिखाई दे रही थी, आपको रात दिन केवल गोल ही दिखाई देना चाहिए। तो निश्चित रूप से आप ये मानिए, आपका गोल, आपका लक्ष्य आपसे बहुत दूर नहीं होगा, आप एक दिन अवश्य प्राप्त करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरा यह मैसेज अच्छा लगा हो तो आप इस यूट्यूब चैनल को अवश्य लाइक करें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि यह बहुत से लोगों तक पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।